नमस्ते। श्रीलंका की इतनी खूबसूरत जगहों में घूम के जब थोड़ा सा विश्राम, विश्राम में ही तो राम है, जब थोड़ा सा विश्राम मिला तो सोचा क्यों ना आपसे कुछ आज शेयर करूं। ये माइक देख रहे हैं आप, आप सब जानते हैं कि एक ही एनर्जी, एक ही एनर्जी इस वॉइस को आप तक पहुंचा रही है। कोई अलग से चार पाँच छः लोग नहीं हैं कि इस वॉइस को कलेक्ट करें, फिर मिक्सर तक पहुंचाए और फिर आप तक। नहीं, एक ही एनर्जी इस वॉइस को कलेक्ट कर रही है, मिक्सर तक पहुंचा रही है और मॉनिटर या एम्पलीफायर के द्वारा आप तक ये आवाज़ पहुंच रही है। ऐसा ही है। अ, मुझे स्टार्ट इस बात से नहीं करना था, मुझे आपसे कुछ शेयर करना था। तो जब ये वीडियो पूरा हो जाएगा और फिर से एक बार इस सारे वस्तुओं को अपनी अपनी जगह रख देंगे, तो ये जो माइक है, इस माइक की वायर नेक्स्ट वीडियो तक बहुत ही उलझ जाएगी। ऐसा ही हुआ इस समय में भी। मैं आपसे इसलिए ये सारी बातें शेयर कर रही हूँ कि अक्सर केवल पुस्तक और केवल ग्रंथ ही नहीं, तो आसपास की परिस्थिति में जब हम सजग हो जाते हैं तो वो भी जीवन मूल्य के सूत्र देती है। और इतना ही नहीं, आसपास के हमारे लोग जो बहुत तर ज्ञान में जीते हैं, पर उन्हें भी पता नहीं होता कि यही वो ज्ञान है, यही वो नॉलेज है जो हमारे जीवन के सूत्रों को उन्नत करके हमारे इस जीवन की परिस्थिति को सुलझा सकते हैं। तो ये वायर पूरी उलझ गई थी इस वीडियो को बनाने से पहले। तो हमारे साथ एक ताई है, उन्होंने कहा, जो ये संभालते हैं, उन्होंने कहा कि दीदी इतना तो वायर, अ, हो जाएगा, इस इतने से तो काम आराम से हो जाएगा। पर फिर मन में विचार आया कि सुलझे हुए मन से अगर आप तक कुछ पहुंचाए तो अपने आप ही परिस्थिति भी सुलझ जाएगी। तो जब पहले वायर को सुलझाना शुरुआत किया, वायर को सुलझाते सुलझाते पता चला कि अरे ये बहुत आसान है। अगर पता चल गया कि कहाँ से क्या सुलझाना है, जैसे अक्सर हम गेहूं से कंकड़ निकालते हैं, सुलझाना तो वही है गेहूं से कंकड़ निकालना, पर कंकड़ से अगर गेहूं कलेक्ट करते रहेंगे तो आप सब जानते हैं। ऐसी कुछ बातें शेयर करना चाहती हूँ। कुछ दिन पहले हम सूरत गए। सूरत में बहुत अच्छे से सम्मान और सत्कार हुआ।
घर में जब प्रवेश किया, एंटर किया, तो उन्होंने बहुत अच्छे से स्वागत भी किया। पर स्वागत होने के बाद उन्होंने कहा, दीदी आप तो यहाँ रुक सकते हैं, पर आपके साथ बाकी जो आए उनकी व्यवस्था कहीं और कर दो। हमने कहा इतना बड़ा घर है, हम तो कहीं भी रह लेंगे, एक रूम में तो हम आराम से रह जाएंगे। उन्होंने कहा हाँ हाँ दीदी ये हो सकता है। पर जब ये भीतर आ रहे थे तो मैंने एक बात की ओर गौर किया, जो अपनी चप्पल ठीक नहीं रख सकता वो मेरा घर क्या ठीक रहे, रखेगा, वो मेरा घर क्या ठीक रखेगा। आप गुणों के संग्रही हैं, आप जानते हैं आपको इन सब में से क्या कलेक्ट करना है। बताने का तात्पर्य इतना ही है। ऐसी कुछ बातें आपसे शेयर करूं कि प्रकृति में भी सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी कितना ज्ञान में जीत, प्रकृति में भी और सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी कितना ज्ञान में जीता है, कितना नॉलेज है उसके पास भी। पर अगर थोड़ा सा हम अपने सुलझे हुए मन के प्रति सजग हो जाए। मैं आश्रम में थी, बैंगलोर आश्रम। बैंगलोर आश्रम में हमारे सीनियर स्वामी जी, स्वामी जी अपना कोर्स पूर्ण करके बाहर आए। बाहर बारिश हो रही थी, मेरे पास छाता था। मैंने सोचा कि ये छाता अगर मैं उनको दूं तो वो बारिश से बच सकते हैं। तो मैंने छाता आड़ा पकड़ा, उन्होंने हाथ सीधा किया। मैं थोड़ी देर के लिए समझ ही नहीं पाई कि मैं इसे कैसा रखूं। फिर इस, उसको ठीक किया और उनके हाथों में रखा। वो तो चले गए, पर जाते जाते मुझे कुछ सिखा गए कि तुम मुझे दो कैसा भी, मैं तो वैसे ही लूँगा जैसे मुझे लेना है। स्वामी विवेकानंद जी की वो स्टोरी आपको याद है कि स्वामी का, स्वामी विवेकानंद जी चले जा रहे थे और पीछे पीछे एक व्यक्ति उनके, उनके पीछे बहुत ही कड़वे शब्द बोले जा रहा था, बोले जा रहा था। स्वामी जी रुके। एक गांव में एंटर करने से पहले उन्होंने कहा कि देखो जिस गांव में मैं जा रहा हूँ वह मेरे अनुयायी हैं, वो मुझे मानते हैं और उनके आगे तुम ऐसा कुछ कहोगे तो वो तो वो आपको दंड देंगे और आपको दी हुई शिक्षा मैं नहीं देख पाऊंगा। इसलिए आप एक काम करो, आपको जो भी बोलना है यही मुझसे बोल लो, यही मुझसे बात कर लो। तब उसने सोचा कि स्वामी जी के मन में तो कितनी दया है। स्वामी जी को क्षमा मांगी और स्वामी जी को कहा, स्वामी जी मैंने इतने देर से इतना कुछ बोला, आ-, आपने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। तो स्वामी जी ने कहा कि तूने जो दिया वो मैंने लिया ही नहीं, तो किसके पास रहा? तुम मुझे दो कैसा भी, मैं तो वैसे ही लूँगा जैसे मुझे लेना है। और एक बात शेयर करूं, मेरी, हमारी एक सखी ने मुझसे कहा था कि जब वो और ए-, एक और सर कहीं एक कॉलेज में स्टूडेंट के आगे लेक्चर देने गए तो उठ के खड़े हो गए और बोल रहे थे। अच्छी बातें बोलने के बाद, बहुत अच्छा समझाने के बाद ए-, एक कोई विद्यार्थी खड़े रहे और उन्होंने कहा जो आप कह रहे हैं वो तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, पर मैं इसे फॉलो नहीं कर सकता। तो उन्होंने पूछा कि अगर आप इसे फॉलो नहीं कर सकते आपने सुना, आपको अच्छा लगा, तो आप इसे फॉलो क्यों नहीं कर सकते? तब उसने कहा कि नहीं, इतनी देर से मैं आपके नाखून की ओर देख रहा था, जो अपने नाखून को स्वच्छ नहीं रख सकता वो मेरे सोल को क्या ठीक करेगा, मेरे सोल को क्या स्वच्छ करेगा। तात्पर्य, हमारे आसपास अनेकों ऐसे स्थान हैं जो अगर हम सोचते हैं कि इसको सुलझाना है, इन परिस्थितियों को ठीक करना है, अगर परिस्थितियों को और आसपास के वस्तुओं को और परिस्थिति और मनस्थिति को सुलझाना, अगर आसपास के वस्तुओं को और परिस्थिति को सुलझाना है तो हम पहले अपने मन को सुलझा लें। सुलझे हुए मन के साथ सब कुछ सुलझ जाएगा। आइए इस यात्रा के दौरान यही सीखें। हाँ, मैं जानती हूँ कभी कभी स्थान के प्रभाव से, व्यक्ति के संगत से और पुराने संस्कार से हम अपनी जो अंतर्मुख अवस्था है उससे बार-बार बहिर्मुख हो सकते हैं, पर इसी को तो यात्रा कहा है, जहाँ हम, हमें अपने गंतव्य तक पहुँचना है। अगर हमें हमारे गंतव्य तक पहुँचना है तो बार-बार इस मन को याद दिलाना पड़ेगा। अच्छा, याद दिलाने के द्वारा मुझे और एक बात याद आ गई, आपसे शेयर कर लूँ। मैं एक बार कार में जा रही थी और भगवद्गीता का पंद्रहवां अध्याय बज रहा था, चल रहा था। जब वो भगवद्गीता का पंद्रहवां अध्याय चल रहा था तो मैंने ठान लिया कि हाँ, एक शब्द भी मुझे मिस नहीं करना है, हर एक शब्द मेरे आज्ञा, मेरी इच्छा के ही अनुरूप मेरे भीतर जाए। तो सजगता से पहली बार सुना, फिर भी फिफ्टी परसेंट इधर उधर मन घुमा, कुछ शब्द सुन पाई, कुछ शब्द छोड़ दिए। फिर से सुना तो सेवेंटी फाइव परसेंट तक ठीक से सुना था, और फिर से एक बार बीच में कहीं तो मन इधर उधर भागा दौड़ा। फिर एक बार ठान लिया कि नहीं, अब तो मुझे सुनना है, सुनना है, सुनना है। तीन चार बार करना पड़ा, पर चौथी बार जब सुना तो एक भी शब्द बिना मुझसे पूछे मेरे भीतर नहीं गए थे। यही तो है, भगवत गीता में भी यही कहा है कि कोई बाहर से आकर आपका उद्धार करने वाला नहीं है, आपका उद्धार आपको ही भीतर से करना है। कुछ दिन पहले हम ऋषिकेश गए, जहाँ गंगा में रिवर राफ्टिंग होता है। सब लोग रिवर राफ्टिंग कर रहे थे, मुझे बड़ा मज़ा आया। सोचा कि जिनको तैरना नहीं आता वो भी आराम से विश्वास से उस बोट में बैठ जाते हैं और वो नाव चलाने वाला उसको कहते हैं एडवेंचर पे कि जहाँ वो बोट उछलती है और गिरती है, जहाँ गिरती है वहाँ तो ऐसा लगता है गोविंदाय नमो नमः, फिर भी लोग एंजॉय करते हैं। मन में विचार आया और मैं मुस्कुराई, तो साथ में थे उन्होंने पूछा कि आप क्यों मुस्कुराए? मैंने उनको कहा मैं सोच रही हूँ बीस मिनट के नाव चलाने वाले पे इतना विश्वास है कि ये मेरी नाव डूबने नहीं देगा, अगर 20 मिनट नाव चलाने वाले पे इतना विश्वास है कि ये मेरी नाव डूबने नहीं देगा, तो जन्म जन्म की ये नाव हमारी जिसने संभाली है, क्या उस पे इतना भी विश्वास नहीं कि वो हमारी इस जीवन की नैया को पार करा देगा? तो आइए आसपास की प्रकृति में जो यात्रा चल रही है उस यात्रा के साक्षी बन जाए और छोड़ दी मैंने कश्ती तेरे नाम की, अब किनारे लगाना तेरा काम है। तू है शाहों का शाह, मैं हूँ दर पे खड़ा, आज सुननी पड़ेगी मेरी दासता। सजग हो जाए और आसपास जो भी हो रहा है उसको साक्षी भाव से देखे तो हंसी भी आएगी, रोना भी आएगा, समझ भी आएगा, सु-, सुलझ भी जाएगा मन। आसपास की परिस्थिति के प्रति सजग हो जाए। नमस्ते।